आज जो हम लड्डू बनाने जा रहे हैं, उसमें ना ही हम मावे का यूज़ करेंगे, ना ही चीनी का यूज़ करेंगे, फिर भी लड्डू बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। यहाँ मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है और आधा कप से कम सूजी ली है और इसे ड्राई रोस्ट ही करेंगे, कुछ भी नहीं डालना है हमें। बस इसे लगातार चलाते चलाते भूनना है, हमें रुकना नहीं है। अगर हम इसे छोड़ देंगे तो ये आटा और सूजी जो है ये हमारी कढ़ाई में चिपक जाएगी और जलने का स्वाद आएगा। ये देखिए धीरे धीरे हमारी जो आटा और सूजी है वो भुन रही है। इसे थोड़ी सी देर और भूनेंगे जब तक ये कसार के जैसे तैयार ना हो जाए। जैसे हम कसार भूनते हैं लाइट ब्राउन ब्राउन, उसमें आटा के भुनने की खुशबू आ जाती है। इसी तरीके से हमने इसे भूनना है। ये देखिए हमारा आटा भून गया है। बस इतना ही भूनना है हमें, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। अब इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। अब ये देखिए हमने 200 ग्राम गुड़ लिया है, इसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है और उसी कढ़ाई में हम डालकर इसमें थोड़ा पानी डालकर इस गुड़ को मेल्ट करना है। हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ मेल्ट करना है। ये तीन चार हमने इलायची के दाने डाले हैं, आप चाहे तो इसे कूट करके भी डाल सकते हैं। मुझे इलायची के दाने ज़रा ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने ऐसे ही डाल दिए हैं। और ये हमारी घी की खुरचन बची है, मैंने घी बनाया था उसमें खुरचन निकली थी, वही हम यहाँ यूज़ करेंगे और इसे भी गुड़ में घोल लेंगे। ये देखिए हमारा गुड़ में ये सब मिक्स हो गया है, एकदम घुल गया है। देखिए इत, इतना ही हमें पकाना है, इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है।
बस।
हम इसे एक दो मिनट बस लगातार चलाते चलाते इसी तरीके से पकाएंगे। हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस एक दो मिनट के लिए ही पकाना है। अब हम इसमें जो भी हमारे पास ड्राई नट्स या जो भी हमारे पास ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हैं वो हम इसी स्टेज पर डालेंगे और इसे लगातार एक दो मिनट तक और चलाएंगे। चलाते चलाते ये हमें एक दो मिनट तक हो चुका है। अब हम इसमें जो आटा हमने या सूजी जो भून के रखा था, आटा सूजी, वो हम इसी जगह इसमें डाल देंगे। कढ़ाई में ही डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसे, ये एकदम गाढ़ा हो जाएगा, बिल्कुल एकदम देखो ड्राई हो गया है। धीरे धीरे ये मिक्स हो गया है और ये देख एकदम ड्राई हो गया है, हलवे के जैसा हो गया है। अब हम इसमें आधा ग्लास दूध डालेंगे, क्योंकि सूजी हमारी फूलने के लिए कुछ दूध वूध चाहिए या पानी डाल सकते हैं। दूध डालेंगे तो अच्छा ज़्यादा टेस्ट आएगा। दूध डालकर हम इसे चलाएंगे। अब इसमें एक चम्मच भर के देसी घी डालेंगे, क्योंकि हमने इसे घी भी वगैरह कुछ नहीं डाला है। अब जब तक पकाएंगे जब तक ये कढ़ाई को छोड़ने ना लगे। आप चाहे तो इसे हलवा की तरह ऐसे ही खा सकते हैं, पर मैंने लड्डू बनाए हैं तो इसे बड़ी प्लेट में या थाली में किसी में भी निकाल कर हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। हाथों को ग्रीस करेंगे और लड्डुओं को छोटे-छोटे अपने तरह अपने पसंद से बांध लेंगे।
ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से बन रहे हैं, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये लड्डू हैं आटे के। ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने ही सॉफ्ट हैं।
आप इसे घर
पर ट्राई कर सकते हैं। हमने कुछ भी सामान बाहर से नहीं लाया है, जो भी हमारे घर में अवेलेबल था उसी से बनाया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए।